कर लिया जाए ओपन एकसल ठीक है दी विंडो जार एंटर चलिए तो कल वाला सब बन गया था टोटल सब से बनी गया होगा आप सब ज्यानी लोग हैं सर्वगुण संपन्न लोग हैं ठीक है चलिए मुझे एक फिलोसफी याद आ गया मैं नया फिलोसफी बनाया था दो-तिन पहले सोच रहा हूँ आपके साथ भी सेयर कर लूजी तो आपके साथ भी बता दू कि इसना होन क्यूं बजा रहा है देखिए फिलोसफी ये है कि इंसान बिगड़ता या बनता सिर्फ अपने ही भाग्य से नहीं है बलकि उसके साथ जो रहते हैं उनके भाग्यका भी एक य तो फैसला आपकर लो कि किसके साथ रहना है किसके साथ नहीं रहना है ठीक है आदनी बनेगा या बिगड़ेगा सिर्फ उसका भाग्यता नहीं करेगा बलकि उसके आसपास उसके साथ जो व्यक्ति रहते हैं उनका भाग्यका भी एक योगदान होता है सायद इसलिए बोला जाता है संगत से गुढ होता है संगत से गुढ जाए बास फासो में स्री एके बाव भिकाए बढ़ियान है ना चली अच्छी बात है कल क्या पढ़े थे जरा बताना कल क्या पढ़े थे हम लोग बताओ अच्छा वी लूक अप पढ़े थे चलिए कल कुछ चीजे मैं जैसे ही सेशन खतम हुआ ता इसी मेरे को याद आ गया तो मैं सोच रहाँ कि आप उसको बता दू ओ वी लूक अप पर इसे काम करेगा ठीक है आपने एवरेज का फंक्शन पढ़ा एवरेज था एवरेज इप था एवरेज इप्स था पता नहीं क्या जैसे बाकी सम इप काम किया वह ऐसी मैंस इप्स भी काम करेगा ठीक है लेकिन वी लूक अप में कुछ ऐसा है नहीं जैसे multiple column को combine करके अगर चाहें कि data निकाले तो वैसा वी lookup में तो कुछ है नहीं जी ठीक है एक advanced filter का भी एक function आ गया है ऐसा है 2019-20 में Excel में 19-20 Excel में download करता हूँ तो आपके सामरे में demonstrate करूँगा filter function कैसा काम करता है ठीक है अभी 2007 है 2010 तो window 10 में था जो मैं चालू नहीं किया boot नहीं किया उससे मैं window 7 से किया हूँ इसमें 7 है ठीक है तो multiple column का देख लेते हैं कैसे होगा जी तो चलिए इस Excel को मैं बंद करता हूँ ठीक है और मैं open करता हूँ data वाले Excel को right यहाँ पे condition यह है कि serial number और name जब दोनों type करें तब हमारा बाकी details सामने आ जाए यहाँ पे मैं आता हूँ control plus plus का sign मारता हूँ ठीक है फिर यह लीजी है ठीक है यहाँ पे मैं एक और column करता हूँ ठीक है इसी का format मेरे को इसमें चाहिए तो मैं क्या करूँगा control C करूँगा और right click यहाँ पे करूँगा paste special पे जाऊँगा और फिर यहाँ पे कर दूँगा किदर है format यह है format ठीक तो format pointer का भी आप इस्तेमाल कर सकते थे इसका जो मैं पहले करके बताया थे एक बार आपको अभी मैं सिर्फ res underscore n o ठीक मैं बोल क्या रहा हूँ लिख क्या रहा हूँ समझ में नहीं आ रहा है सच में दिमाग खराब हो गया है प्या करें ठंडी के मौसम में ब्रेन में भी बर्फ जम गए हैं खेर छोड़िये मैं चाहता हूँ कि registration number और serial number डाला जाया तो फिर यहाँ पे आए एक टेबल मैं और बनाता हूँ multiple टेबल के साथ आप तो ऐसे काम करोगे इससे आपको अंदाजा हो जाएगा ठीक है तो reg underscore no इधर फी ठीक यहाँ पे registration number लिखा जाएगा मैं इसी registration number को यहाँ पे उठा के लिखूँगा ठीक है ऐसे और यहाँ पे कर दूँगा कुछ भी इतना ठीक है इतना इतना ठीक है और मैं इसी को पकड़ के खीच लूँगा ठीक है ऐसे ठीक ना इसको लगता है पूरा मेरे को खीचना पड़ेगा पकड़ के ठीक है ऐसे खीच लिया यह भी टेबल बनन गया यह दूसरा टेबल है ठीक है और यह मेरा पहला टेबल है ठीक पहले देखते हैं कि इन दू कॉलम के मदद से हम बाकी डेटा को कैसे प्राप्त करते हैं राइट तो मैं इसको कॉपी करता हूँ यहाँ पे आके paste कर देता हूँ समझ में आ रहा है आप लोग को तो इसको और इसको मैं combine कर दूँ ठीक है तो combine कर देता तो बड़ा अच्छा होता ठीक है, दोनों condition के आधार पे तो मैं क्या करूँगा न कि इसको और इसको एक और column मैं बना लूँगा ठीक है यह और इसको और इसको मैं जोड दूँगा आपस में ठीक कैसे करूँगा आप देखिए ठीक है, जीक बल्टू का sign दूँगा इसको करूँगा जी, ठीक है और फिर end का sign दूँगा concatenate करूँगा underscore लगाँगा, यह करूँगा एक करूँगा और फिर यह करूँगा enter कर दिया यह देखिए 101 registration number और one roll number आ गया ठीक, अब इसकी को मैं पकड़ करके खीच लूँगा नीचे ठीक, यह ऐसा आ गया ठीक है, यह दोनो column के मदद से यह बना है, right ठीक है, बना है ना तो अब इसको हम find करेंगे तो यह दो row find होगा एक बार में, ठीक है दो column find होगा एक बार में ठीक है, और हम अपना काम कर लेंगे ठीक, अब ऐसा value हम कैसे type करेंगे, ऐसा तो type करेंगे नीजी हम हम तो कर देंगे लेकिन आप इस तरह से जिसको समझाओगे, जो काम करने वाला worker रहेगा, हो सकता है, आपने कुछ application इस तरह का बना करके, automate करके दे दिया, Excel का, सामने वाला ऐसा type ही नहीं कर पा रहा है, तो दिक्कत हो जाएगा ना तो इसलिए आप क्या करोगे बता रहा हूं क्या करोगे, 101 यहाँ पर type कर दिया यहाँ पर type कर दिया जी, tab मारा, ठीक, formula name पर मैं लगाता हूँ, आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है we look up, tab मारा मैंने, ठीक है, look up value अब महत्तो का है look up value, ठीक है, ध्यान से देखिएगा जैसे मैंने यहाँ पर concatenate किया, ठीक, उसी तरह से यहाँ पर भी मैं concatenate करूँगा, डेटा इन दोनों को उठाऊँगा ठीक, ध्यान से देखना, इसको मैंने लिया, यह आ जाएगा registration number, फिर end का sign लगाऊँगा, फिर यह दूँगा, फिर यहाँ तक दूँगा, ठीक, यह, इसको भी मैं select किया, कॉमा दिया, बोल रहा है जी, column का index बताओ, मुझे name चाहिए, तो एक यह, दो, तीन, चार, चौथा में name है जी, तो यहाँ पर चौथा कर दिया मैं, कॉमा दिया, ठीक, फिर बोल रहा है, true, false, मैंने false दिया, यह करके कर दिया, enter, आ गया जी, यह देख लो, यहाँ पे, इस तरह से मैं concatenate किया हूँ, look up value का, इन दोनों को मिला के, concatenate मैं ऐसा किया, तो क्या हुआ, ऐसा, इसको मैं copy करके, बाहर मैं paste करता हूँ, ठीक है, यह देखिए, यहाँ पे आया और paste कर दिया, ऐसे न, equal to का sign देना पड़ेगा, यहाँ पे paste किया, तो यह देखिए, ऐसा बन गया न, ऐसा बना तो यह look up value में, ऐसा ही data यहाँ पे जा रहा है, यहाँ पे, आपको दिखाई दे रहा है, विंडोज प्लस प्लस दबाया में, ठीक है, यह देखिए, ऐसा है, पनाया होगा, ठीक है, यह तो जो select किया होना, इसका value क्या बन रहा है, यह देखिए, ठीक, बाकी तो नहीं चलेगा, ठीक है, यह वाला value ऐसा बन रहा है, ठीक है, control-z, ठीक है, enter, यहाँ पे आया, जेट मार दिया, ठीक, ऐसा हो गया जी, अब इसी को आपको पकड़के खीच लेंगे तो काम चल जागा, लेकिन मैं खीचूंगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे column function मैंने नहीं दिया है, और इन सब को fix नहीं किया है, तो इसलिए मैं खीचूंगा नहीं, मैं क्या करूंगा, इसको copy paste करूंगा, ठीक, आप भी चाहो तो कर सकते हो, पर आप अभी करना मत, बता दे रहा हूं, करना मत, क्यों, इसलिए मत करना, ताकि आपको बार बार फर्मूला टाइप करना पड़े, और बार बार आप फर्मूला अगर टाइप करेंगे, तो आप आपको प्रेक्टिस आपके लिए ज्यादा होगा, ठीक है, तो इसलिए आप लोग मत copy paste करना, मैं कर दे रहा हूं, ठीक है, मुझे आदत है, आप लेकिन मत करना, बहुत अच्छा तो होता कि मैं आपके समयने copy paste भी नहीं करता, मैंने वले लिखता, लेकिन मैं नहीं लिख समय बचाने के कारण, ठीक है, तो इस तरह से आप ले लाओगे न, अब इसको आप चाहो न तो hide भी कर दो, ठीक है, hide किया, पार हो गया मेरा serial number जी, control Z करूँगा मैं, ठीक है, इन सब को ऐसे पकडूँगा, इसको move कर दूँगा, ऐसे, ठीक, अब इसको आप चाहो तो hide कर तो जी, तो यह दिखेगा तो मज़ा नहीं आएगा, ठीक है, अब यहाँ पर क्या करूँगा मैं, 102, ठीक है, यहाँ पर करूँगा, 2, enter किया, आगया सुमित वला data, ठीक है, तो ठीक इसी तरह से आप कर लोगे, right, हो जाएगा न सब से, होगा नहीं होगा जी, होगा नहीं होगा, चुप चाप है, मतलब सायद नहीं होगा, मैं फिर से डिलीट करता हूँ, इन सब को, डिलीट किया, जो हाइड मैं किया था, ठीक है, उसको दिखाता हूँ, मैं कैसे दिखाऊंगा, हाइड अन हाइड का कहां पर होता है, इधरे कहीं से मैं पढ़ा था, और आपको कॉलम कैसे यार मैं तो भूल किया कैसे होगा वह ए देख लीजी यह वहला खीच के ले लाता हूं इद्ध है ठीक है यह है यहाँ पर मैं आदमी हुजी तो ऐसे खीच के ले लाओंगा ठीक यह छुपा नहीं पाएगा इसको भी हाइड करना है तो ऐसी एक में टच करा देगा है तो हाइड हो जाएगा ठीक है यहाँ पर मैं आओंगा मेरे को ऐसा ही वैल्यू बनाना है ना इन दोनों को मिला करके कैसे बनाओंगा मैं बड़ा असान है जी इक वर्टू का साइन दो यह दो ठीक है फिर कॉनकेटिनेट फंक्सन का भी यहाँ पर इस्टेमाल कर सकते हो एंड किया डबल कोड दिया अंडरिस्कोर दिया फिर यह किया जरूरी नहीं कि आप अंडरिस्कोर भी दो कुछ भी सेपरेट करने के लिए दे सकते हो आप ठीक है सेपरेट करने के लिए आप कुछ भी दे सकते हो या कुछ भी ना दो तो भी चल जाएगा ठीक है कुछ भी नहीं दोगे तो भी चल जाएगा बस मैंने ऐसे ही दे दिया है ठीक है यह आएगा फिर यहाँ end करूँगा फिर इस value को ले लिया ठीक है enter मारूँगा तो ऐसा बन गया ना तो ऐसा ही value मुझे वी look up में देना है ठीक है मैं data आपकी बार यहाँ से उठाऊँगा ठीक ताकि आप लोगों को clear दिखाई दे ठीक है equal to assign, we look up, tab मारा ठीक है यह लीजे हो गया कॉमा table array मांग रहा है यह table array मैंने दिया कॉमा मेरे को name चाहिए तो name है चौथे index पे साया, चौथा दे दिया false करके enter मार दिया है अब की बार मैं यहाँ से लिया हुझी तीक है, यह देख लो E 15 E वला यह है और 15 यह है, तो यहाँ से मैंने data लिया है अब यहाँ पर मैं क्या करदूँगा 101 करूँगा, tab मारूँगा इसको one करके enter कर दूँगा, तो यह देखिए आ गया ना अब इसी data को मैं VLOOKUP में यहाँ पर उठा लिया हुए देखिए clear है है नहीं है नहीं है पता नहीं है कि नहीं फिर से लोग चुपचाप है मतलब कुछाओ समझ में नहीं आ रहा है अब क्या करूँ light डबाज आने दीजिए यहाँ पर पूछ भी नहीं सकता मैं कुछ चलिए light आने दीजिए तब तक मैं इसको पाउस करकर रखता हूँ हाँ मैं वही बता रहा हूँ कि जब WhatsApp खोलोना लगता है गुर्वसिष्ट आ गए है द्रोणा चार्ज आ गए है गुर्फुल खुल गए है विवेकानन जैसे ग्याणी लोग सणक पर घुम रहे है वाँ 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 सतियूग आ गया है पर क्या करें केंपस के बाहर निकलो तो पता चलता है वही करियूग था वैसे मैं कहा था जरा बताईए आप लोग कौन केटिनेट पर तो समझ में नहीं आया यह वाला कौन केटिनेट वाला आगे चलो समझ में आया नहीं आया नहीं आया देखिए इक्वल टू का साइन देजिए इसको सेलेक्टर के एंटर करिए तो यह वाला वैल्यू उठके यहां आ जाएगा आ गया ना अब इसके साथ कोई text आपको दिखाना है तो आप क्या करोगे end का sign लगाओगे double quote में कुछ चो लिखके double quote बंद करके enter कर दोगे ठेक तो क्या होगा जूड जाएगा जूड़ेगा ना और फिर इस text के फिर right में अगर कुछ आपको दिखाना है तो क्या करोगे end का sign फिर से लगाओ और फिर इसको जूड लो और enter कर दो तो जूड गया ना आपस में दोनो अब इसी text को मैं हटा के क्या करूँगा कि यहाँ पे underscore लगा दूँगा enter बन गया ना यही चीज मैं यहाँ पे किया हूँ यह clear है अब मैं इसको delete करता हूँ इस formula को edit कर रहा हूँ ठीक वही चीज इस formula के अंदर मैं लिख रहा हूँ यह देखिए यह लिखा end का sign लगाया ठीक है यह किया और फिर underscore दिया फिर यह किया फिर end का sign लगाया ठीक अब दूसरा value यह इसको ले लिया ठीक है मार दिया enter तो हमीता गया तो मुझे लगता है कि इसमें अब दिक्कत नहीं होना चाहिए नहीं होगा नहीं होगा नहीं होगा चलिए जी फिर से we look up मैं type करता हूँ पूरा ठीक है बोड़ाय लूकप value बताओ यह लिया end underscore end ठीक है और यह ठीक कॉमा दिया ठीक है अब पूछ रहा टेबल एरे मुझे बताओ टेबल एरे मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया ठीक है कॉमा फिर बोड़ाय कॉलम इंडेक्स क्लास चाहिए हमें तो क्लास कितने में है पांच में सायद होगा पांच लिखा कॉमा दिया ट्रू नहीं फाल्स आ गया ना पिन कोड में भी वही मैं करूंगा ठीक है कॉम्पी पेस्ट कर लेता हूँ यहाँ पे देता हूँ छे ठीक आ गया ना पिन कोड तो यह वाला समझ में आ गया ना नहीं आया समस्या है अभी कुछ नहीं है अब है नहीं है चलिए जी अब मैं क्या चाहता हूँ कि यहाँ पे फीस भी आ जाये जिसका मैं यहाँ पे टाइप करूं ठीक जिसका मैं टाइप करूं उसका यहाँ पे फीस भी आ जाये ठीक है फीस किसके अकॉर्डिंग चाहिए मुझे रजिस्ट्रेसर नमबर के अकॉर्डिंग क्योंकि रजिस्ट्रेसर नमबर इसमें भी है और इसमें भी है ठीक तो क्या करूंग मैं कि यहाँ पे जो फीस है कॉपी करता हूँ यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ ठीक ए लिए और फीस आ जाए कि किसके according इस registration number के according ठीक क्या करूंगा simple equal to का sign दोंगा we look up type करूंगा ऐसे ठीक है और फिर यह पूछ रहा है look up value बताओ look up value यहाँ से उठा लूँगा फिर table array मांग रहा है मैं ये table array इसको दे दूँगा कॉमा कॉला मुझे फीस चाहिए तो दूसरा number टाइप करूंगा फिर false कर दूँगा एंटर कर दूँगा आ गया ठीक है 102 करके एंटर किया यहाँ पे लिखा 2 अगे बाएंटर मारा तो यहाँ पे आ गया ठीक आ गया ना ऐसे हो जैख ठीक आगे चलें जी ठीक है आगे चलते हैं डिलीट कर दूँ इसको कर दो ना टेक्स्ट फंक्शन में बताया था नहीं बताया था नहीं बताया फिर से बता देता हूं सायद मैं बताया था मुझे याद है फिर से बता रहा हूँ जो है सायद मैं भूल रहा था एक बताना पाउस मैं करता हूँ वीडियो को पहले प्रोडक्ट वगर का नाम लिखता हूँ मैं ठीक है यह देख लिजे ये है मैं टेक्स्ट फंक्शन का बेसिक यूज थोड़ा सा बताता हूँ आपको एक कंट्रोल के बाद से मी कॉलन दबाया या कॉलन तो यह आ गया यहाँ पर याओंगा इपल टू का साइन दूँगा ठीक है टेक्स्ट फंक्शन लिखता हूँ मैं पहले ठीक है इपल टू टेक्स्ट फिक है वैल्यू ये दूँगा ठीक है कॉमा अब बोल रहा है फॉर्मिट बताओ यहाँ पर डवल कोट में मैं अगर डी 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 एक बार लिखोंगा इंटर मारूंगा तो बाइस आ गया ठीक है इस बाइस को मैं कम करके कर दूँगा दो ठीक और इसको भी कम करके लिख दूँगा नौ ठीक यहाँ पर मैं आया इंटर मारा दो आ गया ठीक फिर यहाँ पे एक बार D लिखोंगा तो यहाँ पे 0 दो आ जाएगा क्यों यह 0 के साथ DDD रहता है तो करता है 3D लगाँगा तो shortcut में date का नाम आ जाएगा 4D लगाँगा तो यह आ जाएगा ठेक तो इस तारीकों कौन सा date था वो यह है महीना भी आप वैसे ही जान सकते हो सिंगल M लिखोंगा तो यह आएगा डबल M करके एंटर करूँगा तो 0 के साथ आएगा ट्रीपल M करूँगा तो short में आएगा नाम और इतना बार कर दूँगा तो इतना बार आज आएगा वाई वाई करोगे तो year में भी यही होता है राइट ट्लिक करके मैं जाता हूँ format cell ठीक है custom format और यहाँ पे आता हूँ इसको हटाता हूँ देखिए M M लिखोंगा तो कैसा आएगा यह देख लीजे एक बार M में ऐसे आएगा दूसरा बार M लिखोंगा तो 0 9 आएगा तीसरा बार M लिखोंगा तो September आएगा चौथा बार में ऐसा आजाएगा धी डेट वेपक बैसेशिया एक बार D तो ऐसा दो बार D तो ऐसा तीन बार D तो ऐसा चार बार D तो ऐसा यहाँ पे आप देखिएगा जो है ठीक है year में भी कुछ वैसे ही है एक बारवाई तो ऐसा आगा, दो बारवाई तो ऐसा तिन बारवाई तो ऐसा, चार बारवाई तो कुछ नहीं ठीक, तो इस तरह से यह format करता है, ठीक समझ में आ गया मैं क्या चाहता हूँ कि यहाँ पे ऐसा मेरा रहे date लिखा हो, ठीक है date, column फिर date यहाँ पे बगल में सो करें, ठीक, कैसे यहाँ पे आऊँगा, equal to assign दूँगा, concrete कर दूँगा ठीक है ऐसे करूँगा, यहाँ पे यह करके कर दूँगा, enter क्या मजाक है जी मजा नहीं आया है तो मजाक, आप लोग को मजा आया नहीं, पता नहीं है क्या दिखा दिया, मजा नहीं आया है, ठीक है अब date, अगर इस तरह से दिखाना है text के साथ कौन के टिनेट करके तो आप क्या करोगे, यहाँ पे भी text function का आप इस्तेमाल कर सकते हो ठीक है text, ठीक है format यहाँ पे आप बता दीजिए कैसा होगा मैं बता देता हूँ जी mm space dd, space yyyy ठीक है, आइसा, enter क्या बोल रहा है, मैंने गलत लिखा है नहीं, सहीए है separator आप लगा दो यहाँ ऐसे ठीक है, मैं नहीं लगाया, ऐसे तो अब आ रहा है न, तो इस तरह से आप इस्तेमाल कर लोगे date का, ठीक है हो जाएगा, ठीक है बहुत आसान है, आप लोग तो क्यानी लोग हो समझदार आदमी हो, ठीक है इसको delete किया, ऐसा आ गया जी ठीक है यहाँ पर आप चाहो, तो ऐसा भी लिख सकते हो जैसे आज का date चाहिए न, today, ठीक ऐसा, enter करोगे तो आपका जो आज का date है उसको concatenate कर देगा, जैसे मैं क्या किया था पहले, पहले मैंने यह किया था कि दूसरे जगा date था, उसी को मैं format किया था लेकिन यहाँ पर मैं क्या किया, इस तरह से किया, ठीक है, text function के अंदर आज के date को ला दिया, इस तरह से, function call किया और text function के अंदर तो इस तरह से आप कर लोगे हो जाएगा न, आब यह देखिए, यहाँ पर quantity बताया हुआ है कुछ, ठीक है इसको भी हमें कुछ बदलना है कैसे बदलना है, right click कर दूँगा मैं, यहाँ पर अभी auto sum करूँगा न, तो हो रहा है, ठीक है, चलो जी, इसको यहाँ पर right click करते है, format ठीक है, इसको भी कुछ formatting कर देंगे custom में, ठीक है general है, इसको हटा दूँगा जी, यहाँ पर लिखूँगा P, I, S space, A, space ये, फिर, ये फिर क्या मैं करूँगा, एक ठो hash दे दूँगा, hash माने नम्मर ठीक, तो कैसा दिखेगा, यहाँ पर आ गया, ठीक, enter मार दिया ऐसा आ गया, मजा नहीं आया जी ठीक है, self format इसको आप हटा दो ठीक है, तो इस तरह से आ गया, ठीक, आ गया अब इसको मैं क्या करूँगा, alt equal to मारूँगा, तो ये जुड़ गया, और यहाँ पर भी आ गया ठीक, अब आप चाहो तो इसको भी format दे दो कुछ ठीक है लेकिन बदल जाएगा फिर ठीक है ऊपर ठीक है, ये देख लो ऊपर जो है, ये है मजा नहीं आया मेरेको मैं फिर से इसको बदलता हूँ कैसे बदलता हूँ इसको यहाँ पर लिखता हूँ मैं ये फिर यहाँ पर लिखता हूँ space PIS ये ठीक लग रहा है इस तरह से आपको उगर कुछ दिखाना है तो ये दिखा सकते हूँ ठीक, तो ये text function से possible है, बाकी तो possible नहीं है ठीक है, मान लोगर मैं ये देख लो दिखाई दे रहा है, सिर्फ लेकिन इस पर डबल क्लिक करूँगा ना तो ऐसा ही दिखाई देगा ये देखिए, ये देखिए जैसे आधार नंबर है ना, आधार नंबर कितने का होता है बारांग का होता है, ठीक है, यहाँ पर लिखा एक, दू, तीन, चार, पांच, साथ, आट, आठ नो, 10, 11, 11 अभी तो मजानी आया एक, दू, तीन, चार, पांच, साथ, आठ, 9, 10, 11 एंटर किया, ऐसा होगया, ठीक है इसको मैं क्या कर दूँगा? परसेंटेज नहीं चाहिए भाई टेक्स्ट में कर देना सिधा इसको ठेक्स्ट में कर दिया तो ऐसा आ गया या नंबर भी इसको मैं कर सकता था अब इसमें पता ही नहीं चल रहा है कि यह कितना अंख है नहीं पता चल रहा है ना इसको हम लोग क्या कर देंगे फॉर्मेट करेंगे सेल फॉर्मेट में जाके कर यहां पर आओंगा है है जाज है कर दो भूब यहां रहेगा नहीं हुआ ना मजा नहीं है मैंने कुछ गल्टियां किया उसको करता हूं मैं कस्टम फॉर्मेट यहां पे, ठीक है, जन्रल हटा दो इसको जी यह लोना यहां पे में किया था फॉर्मेट कर टॉम में, ठीक है तो इसमें क्या किया था वाई से किया था ठीक है, यह वाला है जहाज ही करके, इंटर अईसा आ गया, अब इसमें मैं चाहूँ, यह देखें, डबल क्लिक किया तो ऐसे ही आ गया अब यहां पे ऐसे है तो पता चल जागा जी, ठीक है अब इसमें क्या करो ना, ऐसे कर लो आप अईसे कर लो, तो भी अच्छा है, ठीक है, यह देख लो यह देख लो, ऐसा आ गया ना, यह देख लो, ठीक है तो ऐसा आप बना सकते हैं इसका, ठीक है इसमें डबल क्लिक करोंगे तो यही है, बस फॉर्मेटिंग में वो दिख रहा है बस आपको कि लिखा हुआ है, पर यह इंटरनली जो है, नंबर ही है, ठीक है, नंबर में लिखा है ठीक है, तो इस तरह से आप कर लो गया, आपके लिए आसान काम हो गया हो गया ना, ऐसा बन जाएगा, इसको आप चाहो तो केजी में भी कर दो, मैं piece में convert किया हूँ, किसी में convert कर दो, यहां, total करके दिखा दो, ठीक है, यह जो total में sum किया हो न, यह text function के अंदर भी कर लो आप, ठीक है, जैसे equal to का sign दिया, double quote लिखा, total space, ऐसे, ठीक है, फिर text इसको पूरा ले लो, ठीक है, ऐसे, कॉमा, फॉर्मेट में कईसा दिखना चाहिए, हैज ले लो ना, ऐसे, कॉनके टनेट नहीं किया है, जी दिख लीजे, टिक्ट फंक्शन के अंदर में लिखा हो रहे, ऐसा आ गया, ठीक है, तो इस तरह से भी आप कर सकते हो, ठीक है, तो यही है, टेक्ट फंक्शन में जादा, इसके बार में और कुछ बोलना नहीं चाहता, जैसे, जैसे आप रियल टाइम पर काम करोगे, वैसे, वैसे आपको काम करने के अलग-अलग तरीके पता चाहिए, जैसे मैं यहाँ पर आगा के क्लिक किया, कंट्रोल ए दबाया, तो सेलेक्ट हो गया, ठीक है, तो ऐसा हो जाएगा, एकात दिन मैं कोशिस करूँगा कि कुछ सौटकट बटन जो अगर है, आपको दिखा दूँ, समय मिलता है और मुझे याद रहता है, तो इस तरह से आप टेक्ट फंक्शन का इस्तेमाल कर लिया करोगे, ठीक है, आसान काम ह सब के लिए, यह चल तो रहा है ना, चल रहा है, यह तो उस दिन के जैसा यह मैं पाउस ही छोड़ दूँगा और सब बता के खतम कर दूँगा, किसी को कोई दिक्कत पीछे, नहीं है दिक्कत, कोई समस्या है तो बताइए आप लोग, समस्या नहीं है तो मैं क्लास खतम कर आगे चलों कुछ, आगे चलें, और कुछ ऐसा फंक्सन जो मुझे याद नहीं आ रहा है, क्या, एक्स लूक अप, सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, वी लूक अप, ठीक है, वी लूक अप का क्या मतलब है जी, वर्टिकल लूक अप, ठीक है, क्या करता है वो, कि एक साइड ऐसा जो है, यह है वर्टिकल, यह वर्टिकल नहीं है, वर्टिकल यह है, ठीक है, तो इधर से खोजता है, जो मिलता है, वो इधर चल जाता है, ठीक है, और एक होता है एच लूक अप, ठीक है, एच लूक अप के मने क्या, वो ऐसे खोजेगा, और फिर नीचे आ जाएगा, ठीक है, X look up क्या करता है, उसको मतलब भी नहीं है ठीक है, चलिए जी, देखते हैं हम X look up में क्या क्या है, मैंने भी use नहीं किया है, X, sorry, मैं नहीं बता सकता आपको इसमें, ठीक है, ये में समय जो है, 2007 है, ठीक है, तो X look up higher में मिलेगा आपको, ठीक है, चलिए मैं 2010 इस्टॉ करता हूँ, विंडो 10 में ठीक है, तो बता दूँगा आपको X look up ठीक है, काया कि इसमें higher version है नहीं, जैसे 2-3 और function थे, जैसे filter function था, वो मैं चा रहा था बताना, लेकिन हो 2019 में है, ठीक है, तो मैं पोसिस करता हूँ कि एक-दो दिन में MSWP 2019 डाउनलोड कर लूँ और आपक कुछ, पिछला कोई चीज है, अच्छा इन menus को बताया था मैं, यह name manager है, आप चाहिए तो कुछ name define कर सकते हैं, ठीक है, जैसे माल लीजे बार बार आप यह table select करते हैं न, इतना बड़ा, माल लीजे data बहुत जादा है, जैसे माल लीजे मैं we look up किया, ठीक है, we look up किया, look up value म मैं ऐसे ले लेता हूँ, लेकिन बहुत जादा value होगा, तो क्या करूँगा, ऐसे ले लूँगा, नहीं ले पाऊँगा, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आऊँगा, name manager में, ठीक है, और इस table का एक नाम दे दूँगा, ठीक है, क्या नाम दे दूँगा, is student, ऐसे, ठीक, आ गया, या फिर मैं इसका नाम यहाँ से भी दे सकता हूँ, ऐसे सलेक्ट करूँगा, और यहाँ पर लिख दूँगा, जो लिखना होगा, तो नाम यहाँ से भी बदल जाएगा, ठीक है, हो जाएगा यहाँ से, आसान काम है, अब क्या होगा, जी, equal to का sign दूँगा, we look up ल लोगा, फिर यहाँ पर, यह देख लिख लिख लिख, यह आ रहा है ना, बस इसी को दे दूँगा, काम चल जागा, देखे, select हो ठीक है, तो इस तरह से आप कर सकते हो, ठीक है, तो यह name manager है, define कर सकते हो आप name यहाँ से, ठीक है, यह देखिए, दो ठो जो मैं define किया थो, वह इसलिए error कर रहा है, create from section, यह कुछ create करने को पूल रहा है, left top, bottom, ठीक है, मुझे मैं जो खोज रहा हूँ, वह नहीं मिल रहा है इसमें, सायद hide तो नहीं है, error को यह trace वगर करता है, पर error तो है, नहीं दिये भी, remove eros, मैं कुछ खोज रहा हूँ, वह मिल नहीं रहा है, इसमे सायद projector की वज़ा से दिखा तो नहीं रहा है, सायद जो मैं खोज रहा हूँ, वो 2010 में या बाकी में तो नहीं है सायद, मुझे ऐसा suck है, ठीक है, सायद मैं उसी में देखा रहा हूँ गा, और खोज रहा हूँ 2007 में, ठीक है, تو 2007 मैं open करके आपको दिखा दुगआ जो है, ठी पिछला में तो पुई दिक्कत होना नहीं किसी को होगा होगा दिक्कत नहीं होगा पिछला में किसी को पिछला जो पढ़े उसमें दिक्कत होगा किसी को नहीं होगा नहीं होगा ना होगा पीछे पिछला जितना आप लोग फंक्शन सो गर पड़े उसमें दिक्कत होगा किसी को नहीं होगा नहीं होगा ना होगा चलिए नहीं होगा तो अच्छी बात है तो अच्छी बात है ठीक है क्या कोई फंक्शन जो नहीं बन रहा है पीछे बाला कॉन सा नहीं बन रहा है ढूलम अला और कुछ एक धिक्कत है अनुछ हो तो बताओ इसी को मैं यहां पर फिर से कॉपी पेश्ट जाए इसको तब तक मैं रोक लेता हम इसी को मैं यहां पर फिर से कॉपी पेश्ट कर लेता हम आपका ठीक है यहां से मैं लूक अप करना ही स्टार्ट करता हूं इसको यहां पर दबा के फिक्स कर दिया फिर कॉमा दिया बोल रहा है टेबल एरे बताव मुझे ठीक है इस कॉलम का मैं गिंती नहीं कर रहा हूं ठीक कंट्रोल माइनस दबाया ड अब क्या करूंगा टेबल को कर दूंगा मैं फिक्स ठीक है यह फिक्स हो गया यहां पर आऊंगा इसको भी कर दूंगा मैं फिक्स ठीक ऐसे फिर कॉमा दबाया मैं बोल रहा है इंडेक्स तो इसमें मैं क्या करूंगा कॉलम फंक्शन का इस्तेमाल कर लोंगा C, O, U, Y, U, Y, Y, I, Columns, ठीक है इसको दोनों को मैं सेलेक्ट किया पहले वाले को कर दूँँगा मैं Fix, ठीक है दूसरे वाले को एचिट छोड़ दूँगा मैं ठीक है इसको बंद किया, फिर कॉमा मारा फिर True या False, मैंने False करके, Brickard बंद करके, Enter कर गया यहाँ पे डाला 101, enter, यहाँ पे आगिया 1, मैं select करता हूँ, ऐसे, ठीक है, control दबा के R करूँगा, तो right fill होगा, और अपने यहाँ पे फिल होगा, ठीक, formula क्या type किया, आपके सामने है, ठीक है, तो समझ में आगिया होगा या कैसे होगा, right filling है, clear, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत करते हैं, चलिए जी मैं बंद कर देता हूँ, अब,